चार दोस्त एक्जाम के लिए लेट पहुचते हैं और टीचर से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें प्लीज एक्जाम में बैठने दीजिए टीचर उन्हें पूछता है एक्जाम में लेट क्यों हुआ तो वो बताते हैं कि सर हमारे कार का टायर पंचर हो गया था तो टीचर उने बोलता है ठीक है और चारो को अलग-अलग रूम में बिठा देता है एक्जाम के लिए और चारो को एक सवाल देता है जिससे उसे समझ जाता है कि चारो जूट बोल रहे थे कैसे? ऐसा क्या सवाल दिया टीचर ने? क्या? आप बता सकते हैं? आपका अंसर कमेंट कीज़े चलिए इसका अंसर देखते हैं टीचर ने उने सवाल दिया कि बताओ तुमारा कौन सटायर पंचर हुआ था और चारो ने इसका अलग-अलग जवाब दिया वही टीचर ने उनको पकड लिया चलिए अगली पहली देखते हैं एक दामाज जी अपने ससुरार जाने वाले होते हैं तो अपने ससुर को बोलते हैं मैं जो भी डेट पे आऊंगा उस डेट की किलो का सोना लेके जाऊंगा मतब अगर मैं 14 तरीक को आया तो 14 के जी तो ये सुनके ससुर जी टेंशन में आ जाते हैं कि अब मुझे 31 अलग-अलग वेट का सोना बनारा पड़ेगा तो ससुर जी 31 पीस बनाने सोनार के पास जाते हैं जब सोनार ये पूरा किस्सा सुनता है तो मस्त एक तरकीब बताता है जिससे बस 5 पीस बनवाने होंगे और पूरे 31 दिन में टामाद कभी भी आए उस तारीक का सोना उसे मिल जाएगा क्या आप बता सकते हैं कि ये 5 पीस कितने कितने के जी के रहेंगे आपका अंसर कमेंट कीजे चलिए इसका अंसर नेखते है पाँच पीस रहेंगे एक, दो, चार, आट और सोला केजी के इन पाँच नमबर को यूज करके आप 31 तक के कोई भी नमबर बना सकते है जैसे समझ लीजे अगर आपको 23 बनाना है तो 16 प्लस 4 प्लस 2 प्लस 1 23 हो गया वैसे ही आप कोई भी कॉम्बिनेशन इन पाँच नमबर को यूज करके बना सकते है चलिए अगली पहली देखते है एक आइलेंट था जो शेहर से काफी दूर था वहाँ जाने के लिए कोई रास्ता नहीं था फिर भी वहाँ एक ट्राक्टर पहुच जाता है कोई शिब भी उसे लेके नहीं आई थी फिर वहाँ ट्राक्टर पहुचा कैसे क्या आप बता सकते हैं आपका आंसर कमेंट किजिए चलिए इसका आंसर देखते हैं एक जवाब ये हो सकता है कि थन में पानी जम गया होगा तो ट्राक्टर पानी पे चलके आईलेंड पे आ गया अब बर्फ पिगल गई है तो वापस पानी हो गया है आपके पास अगर कोई और सोलूशन है तो हमें कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बता है चलिए अगली पहली देखते हैं क्या आप इन सारे इमोजीज को देखके बता सकते हैं इन में कौन से दो इमोजीज एक कम सेम हैं और इसका सही जवाब है ये दो इमोजीज चलिए अगली पहली देखते हैं क्या अब आप इन सारे इमोजीज को देखके बता सकते हैं कि इन में से कौन से दो इमोजीज एक्जाक्ट सेम हैं और इसका सही जवाब है ये दो इमोजीज चलिए अगली पहली देखते हैं आपके सामें एक पांच केजी का लखड़ी का बॉक्स रखा हुआ है क्या आप बता सकते हैं बीना बॉक्स को तोड़े आप इसे 4 कीजी का बॉक्स कैसे बना सकते हैं समय के लिए आप वीडियो को पॉस कर सकते हैं चलिए इसका अंसर देखते हैं सिंपल है आप बॉक्स के बीच में होल कर दीजिए तो बॉक्स बॉक्स रह जाएगा और वेड भी कम हो जाएगा चलिए अगली पहली देखते हैं आपके सामने कुछ लेटर्स है क्या आप बता सकते हैं अगला लेटर कौन सा आएगा और हाँ एक हिंड है आपके लिए नेक्स लेटर ई नहीं है तो आपका आंसर कमेट कीजिए तो चलिए इसका आंसर देखते हैं नेक्स लेटर है एप एप को जब आप इस पे रखेंगे तो नीचे की लाइन के साथ मिलके वो ई बन जाएगा चलिए अगली पहली देखते हैं एक लेटी अपने होटल रूम में आराम कर रही थी कभी अचानक उसके रूम का डो नॉक हुआ नॉक नॉक उसने बहार आके देखा तो एक आदमी था आदमी बोला सौरी मुझे लगा मेरा रूम है लेटी अंदर गई और तुरन पोलिस को फोन लगाया क्यों? उस लेटी ने पोलिस को फोन क्यों लगाया? क्या? आप बता सकते हैं? आंसर देखने से पहले आपका आंसर कमेंट कीजिए चलिए इसका आंसर देखते हैं उसने पोलिस को फोन लगाया क्योंकि होटल रूम में कोई नॉक करके अपने रूम में नहीं आता उससे लेटी को समझ गया कि कुछ गरबर है और उसने पोलिस को तुरंट फोन लगाया चलिए अगली पहली देखते हैं एक व्यक्ति की मृत्ति हो जाती है एक बिल्डिंग से गयर गया मडर था या सूसाइड था? किसी को समझ नहीं आ रहा था केस को सॉल करने के लिए डिटेक्टिव मेहूल को गुराया गया मेहूल ने डेट बॉडी के आसपास ध्यान से देखा तो उसे कुछ समझ नहीं आया मेहूल ने टेरेस पर जाने की कोशिश की बट टेरेस बंद था फिर मेहूल फोर्थ फ्लोर पे गया खिड़की खोली और एक फत्तर नीचे फेका फिर थर्ड फ्लोर पे गया खिड़की खोली और एक फत्तर नीचे फेका ऐसे ही उसने दूसरे और पहले फ्लोर पे भी जाके किया और तुरंद बोल दिया यह एक सुसाइड नहीं एक मुर्डर है मेहुल को कैसे समझा कि ये एक मडर है क्या आप बता सकते हैं आंसर देखने से पहले आपका आंसर कमेट कीजिए चलिए इसका आंसर देखते हैं अगर ये सुसाइड होता तो कोई ना कोई खिर्की खुली रहती या टेर्स का दर्वाजा खुला रहता क्योंकि ये मडर था तो उसको किसे धक्का देखके खिर्की बंद कर दी थी इसलिए मेहुल को समझ जया कि ये एक मडर था चलिए अगली पहली देखते है एक संडे बॉनिंग को एक लेडी का मडर हो जाता है टेकी काद करने पुलिस आती है पुलिस जितने भी सस्पेक्ट रहते हैं उनसे पूछ ताच करती है हस्बेंट मैं उस ताइम नहा रहा था मुझे कुछ भी नहीं मालूम है कि मडर कैसे हुआ कुक मैं गार्डन में पेर पौदों को पानी दे रहा था मुझे भी कुछ नहीं मालूम है मैं उस ताइम गार्डन में पेरों की सफाई कर रहा था मुझे कुछ नहीं मालूम है मेड मैं घर की सफाई कर रही थी मुझे भी कुछ नहीं मालूम है सब के बयान सुनने के बाद पुलिस तुरन मर्रर को पकड़ लेती है कैसे? क्या आप बता सकते हैं? चलिए इसका आंसर देखते हैं जब गार्डनर था गार्डन में तो सुबा के टाइम पे कुछ गार्डन में क्या कर रहा था? खाना बनाने के बजाए मतलब वो जूट बोर रहा है चलिए अगली पहली देखते हैं भूके, प्यासे और गरीबी वाली हालत में आप एक कार चला रहे हैं देड रात हो चुकी है तभी आपको अचारत तीन दोर दिखते हैं पहले दोर के अंदर पानी है दूसरे दोर के अंदर बहुत सारा फूड है और तीसरे दोर के अंदर बहुत सारा पैसा है तो आप सबसे पहले कौन सा दर्वाजा उपन करेंगे आंसर देखने से पहले आपका आंसर कमेंट कीजिए सिंपल आप सबसे पहले कार का दर्वाजा उपन करेंगे तो कैसी लगे आपको पहले इतर झाला है